जय हिंद साथियों, मेरा नाम है Akash kumar maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channal All QP Study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आरपीएफ में आप लोगों के लिए न्यू रिक्रूटमेंट आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आरपीएफ में आप लोगों के लिए कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर के पदों पर बहुत ही अच्छी वैकेंसी आई हुई है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों की बारह हज़ार के लगभग आप लोगों की ये वैकेंसी आ रही है और ये कब से आप लोगों को ऑनलाइन शुरू होगा इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। साथ साथ आप लोगों का सिलेबस क्या रहेगा, एज लिमिट क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसीजर किस आधार पर रहेगा, क्वालिफिकेशन क्या क्या आप लोगों का रहने वाला है, पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन विथ नोटिफिकेशन। जी हाँ दोस्तों, नोटिफिकेशन के साथ साथ आप लोगों को सारी चीज़ें देने वाला हूँ। तो वीडियो अच्छा लगता है फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना तथा ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो पाना चाहते हैं सबसे पहले, जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए मैं आप लोगों को इसके बारे में सारी जानकारी दे देता हूँ। सबसे पहले हम लोग इसके बारे में जानेंगे आप लोगों को एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या है, ठीक है। तो एलिजिबिलिटी कंडीशन में आप लोग देखेंगे जो है सब इंस्पेक्टर के लिए जो एज रहेगी आप लोगों की और क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, ठीक है। तो सब इंस्पेक्टर के लिए आप लोगों से ग्रेजुएशन मांगा गया है, ठीक है। और यदि आप लोग कांस्टेबल पोस्ट पर अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, कौन से पोस्ट पर, कांस्टेबल पोस्ट पर आप लोग अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप लोगों को जो है, तो यहाँ पर आप लोगों को सिर्फ दसवीं पास हैं तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। कितना, दसवीं पास हैं तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोगों को कांस्टेबल पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। कांस्टेबल पोस्ट में आप लोगों की एज जो रहने वाली है वो अठारह से लेकर पच्चीस वर्ष एज रहेगी, ठीक है। कितना रहेगी, अठारह से लेकर पच्चीस वर्ष एज रहेगी। वहीं सब इंस्पेक्टर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर बीस से लेकर पच्चीस वर्ष तक एज रहने वाली है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग नीचे स्क्रॉल करके देख लेते हैं। एज देख लीजिए क्या रहेगा आप लोगों को, यहाँ पर हाइट क्या रहेगी इसमें, ठीक है। तो जनरल ओबीसी का हाइट रहेगी जो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट की, फीमेल कैंडिडेट का एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, मेल कैंडिडेट चेस्ट को अस्सी सेंटीमीटर रहना चाहिए, प्लस पाँच सेंटीमीटर फुलाकर पचासी सेंटीमीटर करना पड़ेगा। वहीं जो S C S T candidate है उनकी हाइट जो है एक सौ साठ सेंटीमीटर होना चाहिए, फीमेल का एक सौ बावन सेंटीमीटर और जो मेल कैंडिडेट का चेस्ट रहेगा वो छिहत्तर दशमलव दो से लेकर इक्यासी दशमलव दो सेंटीमीटर होना चाहिए। इसके अलावा जो पहाड़ी इलाकों से बिलोंग करते हैं उनका हाइट जो है एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर होना चाहिए और फीमेल का एक सौ पचपन सेंटीमीटर और मेल कैंडिडेट का जो चेस्ट रहेगा वो अस्सी सेंटीमीटर रहना चाहिए, प्लस पाँच सेंटीमीटर इनको फुलाना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं और भी क्या डिटेल्स यहाँ पर दिए गए। अप्लीकेशन फीस, जी हाँ दोस्तों, अप्लीकेशन फीस क्या लगेगा आप लोगों का, तो अप्लीकेशन फीस यहाँ पर जो है पाँच सौ रुपये फीस लगेगा है, ठीक है। ये जनरल ओबीसी वालों का है, ठीक है। किनका है, जनरल ओबीसी वालों को पाँच सौ रुपये फीस लगेगा। उसके बाद आप लोगों का जब सीबीटी होगा यानी कि रिटन एग्जाम जब आप लोगों का होगा ऑनलाइन, तो उसको यदि आप लोग पेपर को देते हैं तो आप लोगों को चार सौ रुपये रिफंड कर दिया जाएगा, ठीक है। कितना, चार सौ रुपये रिफंड कर दिया, केवल सौ रुपये ही आप लोगों का लग रहा है। वहीं यदि आप लोग एससी हैं, एसटी हैं, ई एक्स सर्विसमैन हैं, फीमेल कैंडिडेट हैं तो आप लोगों का ढाई सौ रुपये फीस लगेगा।
जो कि एग्जाम देने के बाद आप लोगों का पूरा का पूरा ढाई सौ रुपये आप लोगों को रिटर्न कर दिया जाएगा आपके बैंक अकाउंट में, ठीक है। ये हो गई आप लोगों की एप्लीकेशन की फीस। वहीं रिक्रूटमेंट प्रोसेस की बात करें फ्रेंड्स है तो रिक्रूटमेंट प्रोसेस जो है आप लोगों को सबसे पहले आप लोगों को कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, सीबीटी होगा, उसके बाद फिजिकल होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा और उसके बाद फिजिकल मेजरमेंट आप लोगों का होगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर फाइनल सिलेक्शन आप लोगों का किया जाएगा, ठीक है। चलिए नीचे बढ़ते हैं हम लोग, देख लेते हैं फिजिकल में आप लोगों का क्या क्या होने वाला है। तो फिजिकल में देखिए सब इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए या फिर कांस्टेबल पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, दोनों के लिए बिल्कुल सेम रहेगा। 1600 मीटर का रेस रहेगा, जिसके लिए आप लोगों को टाइमिंग दिया जाएगा छः मिनट तीस सेकंड का। फीमेल कैंडिडेट हैं आप लोग हैं तो फीमेल को 800 मीटर का रेस रहेगा, जिसके लिए जो है चार मिनट का टाइमिंग दिया जाएगा। मेल कैंडिडेट में लॉन्ग जंप रहेगा बारह फीट जो है और हाई जंप रहेगा तीन फीट नौ इंच। वहीं फीमेल कैंडिडेट का जो रहने वाला है वो नौ फीट रहेगा लॉन्ग जंप, तीन फीट रहेगा हाई जंप, ठीक है। चलिए नीचे बढ़ते हैं हम लोग, जो है आप लोगों को नोटिफिकेशन जो दिखा दे रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने साफ साफ मेंशन किया गया है कि जो आप लोगों की रिक्रूटमेंट प्रोसेस है, पोस्ट ऑफ सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल के लिए, ठीक है, वो इनवाइट किया गया है, ठीक है। क्या किया गया है, इनवाइटेड यहाँ पर लिखा हुआ है। साथ साथ यहाँ पर बताया गया last recruitment was conduct in 2018। Last ये जो रिक्रूटमेंट हुआ था वो 2018 में हुआ था, उसी के बेसिस पर आप लोगों का इस बार भी रिक्रूटमेंट यहाँ पर आप लोगों का लिया जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पर एक चीज़ इन्होंने और मेंशन किया हुआ है यहाँ पर है, और वो मेंशन इन्होंने ये किया हुआ है कि फर्स्ट पेज, ठीक है, फर्स्ट फेज क्या होगा आप लोगों का, आप लोगों का सीबीटी होगा। क्या होगा आप लोगों का, सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। ये फर्स्ट बेस जो आप लोगों का होने वाला है सीबीटी है, इसको जो है स्वयं यही कराएगी, ठीक है। कौन कराएगा आप लोगों का, फर्स्ट फेज आप लोगों का जो है आरआरबी कराने वाला है। इसके अलावा जो है आप लोगों का जो होने वाला आरपीएफ जो है कराने वाला है, ठीक है, यहाँ पर आरआरबी कराने वाला और जो आप लोगों का सेकंड फेज है वो आरपीएफ कराने वाला है। यहाँ पर देख सकते हैं आरपीएफ स्वयं कराएगा और आरआरबी जो है वो आप लोगों का जो है रिटन एग्जाम को कराने वाला है। यहाँ पर यही चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई हैं, ठीक है। तो नीचे स्क्रॉल करके बढ़ेंगे, इसी को जो है यहाँ पर दोबारा से मेंशन किया गया है। यहाँ पर बताया गया कि फर्स्ट स्टेज जो होगा वो आप लोगों का आरआरबी कराएगा, यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। फर्स्ट स्टेज यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं मेंशन किया गया। और सेकंड फेज जो रहेगा आप लोगों का पीईटी एंड पीएमटी, यानी कि आप लोगों का और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है ये आप लोगों का आरपीएफ कराएगा। ये चीज़ें मेंशन किया गया और इन सभी का रिपोर्ट देखिए, ये न्यू कमेटी बनाई गई है, ठीक है। इस कमेटी को जो है इनका रिपोर्ट आप लोगों को 16 अक्टूबर को, ठीक है, कब आप लोगों को 16 अक्टूबर को इसका जो है पूरा रिपोर्ट आप लोगों को मिल जाएगा और वो एक नोटिस के माध्यम से मिलेगा, ठीक है। किसके माध्यम से आप लोगों को, नोटिस के माध्यम से आप लोगों को पूरा रिपोर्ट मिलेगा और 16 तारीख को ही आप लोगों का नोटिफिकेशन आने के चांसेस हैं। जी हाँ दोस्तों, 16 तारीख को ही आप लोगों को नोटिफिकेशन आने के चांसेज हैं, हैं। तो आप लोग बिल्कुल भी तैयार हो जाइए।
क्योंकि वैकेंसी आप लोगों को अब आने में टाइम नहीं बचा हुआ है। ठीक है, तो आप लोग तैयार हो जाइए। मैंने आप लोगों को ऑलरेडी सारी जानकारी बता दिया हुआ है। इसके अलावा फिर भी कोई जानकारी आप लोगों को चाहिए तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, सारी जानकारी आप लोगों को मिल जाएगी है। तो आप लोग फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सोलह तारीख को मैं फिर से वीडियो लेकर आऊँगा, ठीक है, और इसके बारे में जो भी अपडेट रहेगी, न्यू अपडेट है, उसको अपडेट कर दूंगा आप लोगों को। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी मैं मिलता हूँ फिर से नई जानकारी के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।